Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। तो rrb NTPC प्रिपरेशन सीरीज की ये फिफ्थ क्लास है और इसमें हम indian literature इस टॉपिक का सेकंड पार्ट करेंगे। फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड है। इससे पहले गेम्स एंड स्पोर्ट्स ये टॉपिक हमने तीन पार्ट्स में कवर किया है। इन सभी वीडियोस के लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में मिल जाएंगे। तो मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा। चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। तो पहले क्वेश्चन में पूछा है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये किसने लिखा है? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स ये लिखा है मोहम्मद इकबाल ने। और बंगेदरा ये फ्रेंड्स इनकी कंपोजिशन है जिसे इंग्लिश में बोलते हैं the call of the marching bell. Friends Bharat के विभाजन और पाकिस्तान की स्थापना के विचार करने वाले जो लोग हैं उनमें से ये भी कुछ, ये भी प्रमुख रहे हैं। तो इन्होंने भी पाकिस्तान की स्थापना की मांग उठाई थी और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा ये नारा देकर ये पाकिस्तान चले गए थे। The original constitution of India was hand written by, the correct answer is option C. तो फ्रेंड्स प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, इन्होंने जो भारत का मूल संविधान है इसको अपने हाथों से लिखा है। Dhanpat Rai Srivastava is also known as, the correct answer is option C. तो फ्रेंड्स मुंशी प्रेमचंद, इनका जो नाम है वो है धनपत राय श्रीवास्तव। और फ्रेंड्स इन्हें उपन्यास सम्राट भी बोला जाता है। और फ्रेंड्स इन्होंने नवाब राय इस नाम से लिखना शुरू किया था और बाद में इन्होंने मुंशी प्रेमचंद के नाम से लिखना शुरू किया। Who translated the autobiography of Mahatma Gandhi, The Story of My Experiments with Truth, from Gujarati to English? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स जो महात्मा गांधी की आत्मकथा है the story of my experiments with truth, तो महादेव देसाई ने इसका गुजराती से अंग्रेजी में अनुवाद किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की इनमें से कौन सी रचना नहीं है। तो तीन रचनाएं इनमें से भारतेंदु हरिश्चंद्र की है और एक नहीं है। तो फ्रेंड्स इसमें आंसर जो होगा आपका सही वो ए होगा, आलोक पर्व, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना नहीं है। बाकी की जो तीन है, अंधेरे नगरी, भारत दुर्दशा और वैदिक हिंसा हिंसा न भवती, ये फ्रेंड्स भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखी गई है। साथ ही विनय प्रेम पचासा, ये भी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा लिखी गई है। बात करें ऑप्शन ए आलोक पर्व, तो इसे लिखा है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। फिर है फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको बताना है कि गुरुमुखी लिपि इसकी फॉर्मल टीचिंग किसके द्वारा शुरू की गई थी। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन ए, तो गुरु अंगद देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन कालिदास द्वारा लिखा गया नहीं है, कौन सा नाटक कालिदास जी द्वारा लिखा गया नहीं है। So correct answer is option A. तो फ्रेंड जो ऑप्शन बी सी डी यानी कुमार संभव, मालविका अग्निमित्र और अभिज्ञान शाकुंतलम, ये कालिदास जी द्वारा लिखे गए हैं, लेकिन जानकी हरणम ये फ्रेंड्स कुमारदास द्वारा लिखा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में फ्रेंड्स आपको बताना है कि आदि ग्रंथ की रचना किस सिख गुरु ने की थी। The correct answer is option B, तो गुरु अर्जन देव जी द्वारा आदि ग्रंथ की स्थापना की गई थी। गीता रहस्य बुक ये किसके द्वारा लिखी गई है? सो फ्रेंड्स बाल गंगाधर तिलक जी द्वारा गीता रहस्य ये पुस्तक लिखी गई है। फिर है फ्रेंड्स हिंदी साहित्य और रंगमंच के जनक किन्हें कहा जाता है? तो correct answer is option D, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है the father of Hindi literature and theatre. और इनके बारे में अगर और जानकारी लें तो फ्रेंड्स इन्होंने रासा इस नाम से अपनी कंपोजिशन लिखना शुरू किया और काशी में एक पब्लिक मीटिंग के दौरान इनको भारतेंदु उपाधि दी गई थी। साथ ही फ्रेंड जो दादा साहब फाल्के हैं इनको फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कहा जाता है। अब फ्रेंड्स मैच द फॉलोइंग है, तो सही कोड्स के थ्रू आपको सही आंसर करना है। तो एक साइड आपको युग दिया गया है, दूसरी साइड आपको ड्यूरेशन दी गई है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है डी वाला वन टू थ्री फोर, यानी भारतेंदु युग ये अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ तिरानवे तक रहा। द्विवेदी युग ये अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अठारह तक रहा। छायावाद युग ये उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ सैंतीस तक रहा और कंटेम्प्रेरी युग ये उन्नीस सौ सैंतीस तक अब तक चल रहा है। गोदान, कर्मभूमि, गबन, मानसरोवर, ईदगाह ये फ्रेंड्स किसके उपन्यास हैं? सो फ्रेंड्स ये मुंशी प्रेमचंद्र जी द्वारा लिखे गए उपन्यास हैं। और फ्रेंड्स शतरंज के खिलाड़ी और सोज ए वतन ये भी इन्हीं की रचनाएं हैं, आप याद रखना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ही क्वेश्चन में कई सारे आपको उपन्यास मिल गए हैं। और फ्रेंड्स जो गोदान है ये भी कभी कभी पूछा जाता है कि किस सन में इन्होंने इसकी रचना की थी, तो उन्नीस सौ छत्तीस, नाइनटीन थर्टी सिक्स। फ्रेंड्स अगर आपको हमारे क्वेश्चंस के लेवल अच्छे लग रहे हैं तो आप लाइक जरूर करें, इसी तरह के क्वेश्चन हम आपके लिए लाते रहेंगे। Who wrote the novel titled as Rajmohan's Wife? The correct answer is option D. तो बंकिम चंद्र चटर्जी इनके द्वारा लिखा गया है राजमोहन की पत्नी, ये उपन्यास इनके द्वारा लिखा गया है। फिर फ्रेंड्स है कि कादम्बरी किसकी रचना है? तो फ्रेंड्स बाणभट्ट द्वारा लिखा गया है कादम्बरी। तो फ्रेंड्स इसको पूरा नहीं कर पाए थे, उसके बाद इनके पुत्र भूषण भट्ट ने इसको पूरा किया था। फिर है फ्रेंड्स बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय गान है अमर सोनार बांग्ला, ये किसके द्वारा लिखा गया है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा ये लिखा गया है अमर सोनार बांग्ला। फिर है फ्रेंड्स साहित्य अकेडमी, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो correct answer is option D. तो बारह मार्च उन्नीस सौ चौवन को साहित्य अकादमी की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और चौबीस इंडियन लैंग्वेजेस में ये पुरस्कार प्रदान करता है। फिर है फ्रेंड्स देवदास उपन्यास के लेखक कौन है? So the correct answer is option C, Sarat Chandra Chattopadhyay ने लिखा है देवदास उपन्यास। फिर है फ्रेंड्स आपको बताना है कि नेशनल बुक ट्रस्ट इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? सो फ्रेंड्स एक अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को इसकी स्थापना की गई थी। एक सूते सकलम ये इसका मोटो है।
फिर फ्रेंड्स आपको बताना है we the people, we the nation, taxation in India, ये जो बुक्स हैं ये किसके द्वारा लिखी गई हैं? सो फ्रेंड्स ये सभी लिखी गई हैं नानी अर्देशीर पालकीवाला, जिन्हें एन ए पालकीवाला भी बोलते हैं, इनके द्वारा ये लिखी गई हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर जो पहले वाली है वी द पीपल. फिर फ्रेंड्स आपको बताना है कि स्वामी एंड फ्रेंड्स ये किसकी कंपोजिशन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आर के नारायण जी द्वारा लिखा गया है। मालगुडी डेज आपने देखा भी होगा, तो जो ये फिक्शनल टाउन है मालगुडी, ये इसी बुक में सबसे पहले मेंशन किया गया था, स्वामी एंड फ्रेंड्स। फिर है फ्रेंड्स आपको बताना है कि गीतांजलि में कितने अंग्रेजी गद्य कविताएं हैं। सो फ्रेंड्स आंसर होगा 103। फिर आपको बताना है friends the serpent and the rope ये किसके द्वारा लिखा गया है? The correct answer is option A, तो ये राजा राव द्वारा लिखा गया है। फ्रेंड्स जो आप ये शुरू के जो तीन ऑथर देख रहे हैं, राजा राव, आर के नारायण और मुल्क राज आनंद, फ्रेंड्स भारत के इतिहास में अंग्रेजी के सबसे पहले ऑथर्स में इन तीनों का नाम आता है, तो ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मुल्क राज आनंद इनके द्वारा लिखी गई है कुली और अनटचेबल। आर के नारायण जी के बारे में हमने आपको बता दिया पिछले क्वेश्चन में। राजा राव ये आप याद रखना, the serpent and the rope. फिर आपको बताना है अष्टाध्यायी इसके ऑथर कौन है? The correct answer is option A. तो अष्टाध्यायी जो कि फ्रेंड्स संस्कृत ट्रीटीज है ऑन ग्रामर, तो ये लिखा गया है पाणिनि द्वारा। फिर से फ्रेंड्स आपको ऑथर दी गई है और बुक दी गई है, तो आपको सही कोड के थ्रू आंसर बताना है। तो आंसर होगा 4321, यानी विक्रम सेठ जी द्वारा लिखा गया है अ सुटेबल बॉय। अलान शेली इनके द्वारा लिखा गया है द ट्रोटर नामा। शशि थरूर इनके द्वारा लिखा गया है सो बिजनेस, और अमिताभ घोष इनके द्वारा लिखा गया है सर्कल ऑफ रीजन। फिर है फ्रेंड्स लाल डेड जो कि 14वीं सदी की रहस्यवादी कवित्री थी, तो ये कहाँ की थी? ये फ्रेंड्स कश्मीर की थी और इन्हें लल्लेश्वरी भी बोला जाता है। फिर है फ्रेंड्स द्वितीय रजत रंगिनी ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो फ्रेंड्स जोना राजा द्वारा लिखी गई है द्वितीय रजत रंगिनी। और फ्रेंड्स आपको पता होगा कि रजत रंगिनी ये लिखी गई है कल्हाना के द्वारा और इसी को ही आगे बढ़ाया था जोना राजा द्वारा। फिर से फ्रेंड्स आपको बुक दी गई है और ऑथर बताने हैं आपको, तो इसमें जो सही है वो है आपका लास्ट वाला 4321, यानी स्वप्न वसवदत्तम ये लिखा है भास द्वारा। रत्नावली ये लिखी गई है श्रीहर्षा द्वारा। कामसूत्र ये लिखा गया है वात्स्यायना द्वारा, वात्स्यायना द्वारा। और कथा सरित सागर ये लिखा गया है सोमदेव द्वारा। फिर है फ्रेंड्स आपको बताना है कि निम्न में से किस वेद में 99 बीमारियों का इलाज है? तो फ्रेंड्स सही आंसर होगा अथर्ववेद। और फ्रेंड्स अथर्ववेद की दो ब्रांचेज हैं, पैपालदा और सौनका।
फिर फ्रेंड्स आपको बताना है कि which of the following is called Adi Kavya. तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आदि काव्य किसे कहते हैं? तो रामायण को बोलते हैं आदि काव्य और महर्षि वाल्मीकि को बोला जाता है आदि कवि। फिर फ्रेंड्स आपको बताना है कि पुराणों की कुल संख्या कितनी है, तो आंसर होगा 18। ये क्वेश्चन तो आप सभी को मालूम होगा, तो 18 पुराण है। फिर है फ्रेंड्स विनय पिता का, सूत पिता का और अभिधम्म पिता का, ये फ्रेंड्स किस रिलीजन से जुड़े हुए हैं? तो correct answer is option D, ये फ्रेंड्स बुद्धिस्ट शास्त्र है। अब फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा इनके बारे में भी जान लेते हैं। देखिए ये पूछा जाता है यहाँ से, कभी कभी क्वेश्चन बन जाता है, यही चीज़ें होती हैं जो हम छोड़ देते हैं। तो देखिए सबसे पहले विनय पिता का जो है फ्रेंड्स ये rules and regulations of daily life इसके बारे में ये बताता है। तो क्वेश्चन यहाँ से बन, बन जाता है कि कौन सा बुद्धिस्ट टेक्स्ट ये rules and regulation of daily life इसके बारे में बताता है। फिर फ्रेंड जो सूत पिता का है ये बताता है आपको धर्म के बारे में, कैसे धर्म के साथ डील करना है। फिर है फ्रेंड्स अभिधम्म पिता का, ये फिलोसफी और मेटाफिजिक्स के बारे में बताता है। फिर है फ्रेंड्स अंग, उपांग, प्रकीर्णस, छेदाप सूत्र और माल सूत्र, ये किस धर्म के महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं? सो आंसर होगा ए, जैन धर्म से जुड़े हुए हैं फ्रेंड्स ये सभी। और जो जैन टेक्स्ट हैं ये सभी प्राकृत में लिखे गए हैं, प्राकृत लैंग्वेज में लिखे गए हैं। बुद्ध चरित्र एंड सौंदरानंद ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो फ्रेंड्स अश्वघोष द्वारा लिखे गए हैं दोनों। फिर है फ्रेंड्स who wrote Torve Ramayana, इसे फ्रेंड्स ये कन्नड़ रामायण है और इसको लिखा है नरहरि ने, जिन्हें कुमार वाल्मीकि भी कहते हैं। फिर है फ्रेंड्स आपको बताना है कि इनमें से कौन सा तमिल साहित्य अर्लीएस्ट है, यानी जब ये तमिल साहित्य की रचना शुरू हुई तो सबसे पहले कौन सा लिखा गया था? तो आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी, यानी टोल्लकपियम। ये फ्रेंड्स ग्रामर और पोएट्री के बारे में बताता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि कौन सा निम्न में से कौन सा तमिल लिटरेचर वर्क ग्रामर और पोएट्री के बारे में बताता है। तो आंसर फ्रेंड्स इसका यहाँ पर टोलकपियम होगा। और फ्रेंड्स इसको लिखा है टोलकपियार ने। साथ ही फ्रेंड्स जो ऑप्शन वन है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये लव स्टोरी के बारे में बताता है सिलपद्दिकरम, और इसको लिखा है इलांगो अडिगल ने। फिर है फ्रेंड्स आपको बताना है कि the Bible of Tamil land ये किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स जो ऑप्शन ए है तिरुकुरल, इसको बोला जाता है the Bible of Tamil land, ये पुस्तक है एक। फिर है फ्रेंड्स सूरसागर, पद्मावत, रामचरितमानस ये किसके समय में लिखी गई? तो फ्रेंड्स ये लिखी गई थी अकबर के समय में।
फ्रेंड्स क्वेश्चंस अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करता रहें। और फ्रेंड्स ये भी जरूर बताना आप कि नेक्स्ट टॉपिक आपको आ, ने, किस नेक्स्ट आपको वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, नेक्स्ट टॉपिक हमारा कौन सा होना चाहिए। आरआरबी NTPC का एग्जाम भी आ रहा है तो ये आप जरूर बताना। फिर है फ्रेंड्स पदशाहनामा, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है अब्दुल हमीद लाहौरी द्वारा। और फ्रेंड्स जो डी ऑप्शन है मलिक मोहम्मद जायसी, इन्होंने लिखा है पद्मावत। फिर है friends which of the following Mughal emperors wrote their own autobiographies. तो निम्न में से किन मुगल सम्राटों ने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी थी? सो आंसर होगा बी, बाबर एंड जहांगीर ने। तो बाबर ने लिखी है बाबरनामा यानी तुजके बाबरी। तुजक का मतलब होता है फ्रेंड्स आत्मकथा, और इसको इन्होंने लिखी थी छगातई या फिर टर्किश लैंग्वेज में। ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है कि किस लैंग्वेज में लिखी गई थी। और जहांगीर ने लिखी थी तुजके जहांगीरी, इसको लिखा था पर्शियन लैंग्वेज में। अब फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स हम देख लेते हैं Indian literature से जुड़े हुए, और इसके साथ ही ये हमारा Indian literature टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। और आप मान के चलिए कि ज़्यादातर क्वेश्चन यहीं से आपको पूछे जाएंगे, इसके अलावा आपको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास टाइम है तब आप देख सकते हैं, वरना हमने यहाँ पर सभी कुछ कवर किया है। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट हम इसमें देख लेते हैं कि वंदे मातरम जो कि हमारा नेशनल सॉन्ग है और बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया है, तो ये उनकी रचना आनंद मठ से लिया गया है। फिर है फ्रेंड्स कि रविंद्रनाथ टैगोर, ये फ्रेंड्स पहले भारतीय हैं जिन्होंने लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज जीता था 1913 में अपनी रचना गीतांजलि के लिए। साथ ही फ्रेंड्स महादेवी वर्मा, ये पहली महिला राइटर हैं जिन्होंने अपने साहित्य में जो महिलाओं से जुड़े हुए इश्यूज हैं उनको हाईलाइट किया है, उनको दर्शाया है। साथ ही फ्रेंड्स देखिए गुरुमुखी और पर्शियन, इन दोनों स्क्रिप्ट में पंजाबी को लिखा जा सकता है। और फ्रेंड्स आसाम में वैष्णविज्म, इसको लाए थे शंकरदेव। और फ्रेंड्स दो इंपॉर्टेंट आप ये याद रखना पंजाबी लिटरेचर, एक तो हीर, इसको लिखा है वारिस शाह ने, और काफी इसको लिखा है बुल्ले शाह। बुल्ले शाह को बोला जाता है the father of Punjabi enlightenment. फिर है फ्रेंड्स सतसई, ये लिखा है बिहारी ने, और अलंकरेश करा ये लिखा है केशव मिश्रा जी द्वारा। और लास्ट पॉइंट है हमारा फ्रेंड्स, जो अकबर हैं फ्रेंड्स, इन्होंने भगवत गीता और उपनिषद को पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करवाया था। ये क्वेश्चन कई एग्जाम से पूछा जा चुका है, एमसीक्यूज बनता है यहाँ पर। तो I hope friends आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है। और फ्रेंड्स गेम्स एंड स्पोर्ट्स, ये तीनों पार्ट्स भी आप प्लेलिस्ट में जाकर देखें, उनका कमेंट बॉक्स में आपको उनका लिंक भी मिल जाएगा। और ये जरूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो हमारा किस टॉपिक पर आना चाहिए, क्योंकि NTPC का सिलेबस फ्रेंड्स काफ़ी क्लियरली दिया गया है, तो आप टॉपिक जरूर बताना कि नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या होना चाहिए। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.